काफ़ी लोग जानना चाहते हैं कि उनकी जो इंटरनेट की कनेक्शन स्पीड है वो कितनी आ रही है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप जो नेट की स्पीड है आपकी उसे notification bar में देख सकते हैं या फिर नोटिफिकेशन पैनल में देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि कैसे आप सिंपली इसे कर सकते हैं।
नेट कनेक्शन स्पीड जो है वो यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रही है हेडफोन जैक के लेफ्ट साइड में। और ये जो स्पीड है ये बेसिकली सभी फ़ोन्स में देखने के लिए मिलती है, लेकिन कुछ फ़ोन्स में जैसे स्टॉक एंड्रॉयड है या फिर कोई और यूआई हो सकता है उसमें देखने के लिए नहीं मिलती है। तो आज के इस वीडियो में इसी का सोल्यूशन देने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर आपके पास रेडमी, शाओमी या फिर पोको का स्मार्टफोन है तो और ओप्पो वीवो में भी ये सेटिंग होती है, आपको सबसे पहले जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है शो कनेक्शन स्पीड। तो शो कनेक्शन स्पीड यहाँ पे जब आप जाएंगे तो ये आ जाएगा ऐसे। तो शो कनेक्शन स्पीड में आपको जाना है और यहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। और यहाँ ढेर सारे ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन मिलता है शो कनेक्शन स्पीड। तो इसको मैं ऑफ कर देता हूँ तो यहाँ पे जो हमारी नेट की स्पीड है वो नहीं दिखाएगी, लेकिन जब ये ऑन है तो यहाँ पे जो स्पीड है वो दिखाई देगी। और इससे हम लोगों को ये पता चलेगा कि हमारा जो जब हम कोई चीज़ ब्राउजिंग या फिर कोई चीज़ मल्टीमीडिया कंज्यूम करते हैं ऑनलाइन तो वो जो स्पीड है वो उसका पता चलता रहता है। तो इस वजह से इसको आपको ऑन कर लेना है वहाँ से सेटिंग से। और अब मैं बात करता हूँ कि अगर आपका स्मार्टफोन में ये जो शो कनेक्शन स्पीड वाला फीचर है ये नहीं दिया हुआ है तो आपको क्या करना है। तो इसके लिए भी एक सिंपल सा सोल्यूशन है बताने वाला हूँ। तो आपको सिंपल जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर आप जानते हैं कहाँ मिलेगा आपको। तो प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है internet speed meter. तो internet speed meter जैसे ही आप सर्च करेंगे आप इस सजेशन में आ जाएगा, आपको यहाँ पे जाना है। और जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे आपको यहाँ पे सबसे टॉप पे एक ऐप मिलेगा जिसके 50 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। तो इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। ब्लू कलर का इसका लोगो है, रिव्यू भी इसका ठीक ठाक ही है, 4.4 प्लस रिव्यू है। और इसे इंस्टॉल कर लेना है। 1.9 एम बी की एप्लीकेशन है, बहुत ही मिनिमल सी है, बहुत सी स्मॉल सी है, कोई बहुत ज़्यादा लोड आपके फ़ोन पे नहीं आएगा। तो आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए और उसके बाद बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो अभी ये इंस्टॉल हो रहा है, स्पीड काफ़ी ज़्यादा स्लो आ रही है लेकिन कोई नहीं, एट्टी वन परसेंट हो चुका है और ये इंस्टॉल हो रहा है अब एप्लीकेशन। और इंस्टॉल होने के बाद इसे हम लोग अभी तो ये स्कैन कर रहे हैं, तो इसे स्कैन कर लेने देते हैं। इसके बाद आपको इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। और इस ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे आ, मैं अभी शो कनेक्शन स्पीड अपने फ़ोन वाला जो है इसे ऑफ़ कर देता हूँ। तो इसे मैंने ऑफ़ कर दिया। अब यहाँ पे देखिए जो टाइम के जस्ट राइट और जो वीडियो वाला आइकन है इसके बीच में आप देखिए ये जो स्पीड है वो मीटर स्पीड का लोगो बन चुका है। और अब यहाँ पे अगर मैं यूट्यूब या फिर कोई चीज़ ओपन करता हूँ तो यहाँ पे जो स्पीड है वो आपको वहाँ पे दिखाई देगी। यहाँ पे आपको स्पीड दिखाई दे रही है, internet speed meter लाइट। तो इस तरीके से आप जो है वो किसी भी फ़ोन में अपना अगर ऑन करना चाहते हैं कनेक्शन स्पीड को। तो यहाँ पे इस तरीके से आप इसे ला सकते हैं और इस ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.